नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं और जैसा कि हम परीक्षा अध्ययन 2023 कक्षा आठवीं के लिए हल कर रहे थे, जिसमें हमने लघु उत्तरी तक के क्वेश्चन नंबर 12 हल कर लिए थे, अध्याय नंबर तीन चतुर्भुजों को समझना से, ठीक है। अब हम बात करेंगे दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन के फर्स्ट प्रश्न की, ठीक है। अब चूँकि पहले के दो पार्ट आपको दिए गए हैं तो हम दोनों को सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो कैसे करेंगे आप समझ लीजिएगा यहाँ पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, फर्स्ट दिया है निम्नांकित में पहला है x plus y plus z ज्ञात कीजिए और ये आपको डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। अब हम इस डायग्राम को देखते जाएंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखो x plus y plus z find ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो ये x का मान, y का मान और z का मान निकालना पड़ेगा। अब इन तीनों के मान निकालेंगे कैसे, तो समझ लीजिए। पहले हम लगाएंगे लीनियर पेयर मतलब रैखिक युग्म और निकालेंगे x का मान, ठीक। फिर रैखिक युग्म लगा के z इसका z का निकाल लेंगे, ठीक। अब कोण एक का मान निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग करके हमें क्या करना पड़ेगा, कोण एक का मान निकालना पड़ेगा। फिर हम क्या करेंगे, एक और वाई में रैखिक युग्म करके वाई का मान निकालेंगे। तो पहले हम करते हैं कोण एक की बात, तो इसको निकाल लेते हैं। तो हम लिख देंगे, तो चित्र आपको बना लेना है, मैं डायरेक्ट यहाँ से सोल्व करा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ना, तो सोल्व करेंगे और फर्स्ट का भी ए। हम जानते हैं कि क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग, अंतःकोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है गाइस। तो अब हमारे पास तीन कोण कौन से हैं, 30 डिग्री, 90 डिग्री और कोण एक। तो 30 डिग्री प्लस 90 डिग्री प्लस कोण एक इज इक्वल टू 180 डिग्री। 30 और 90 को जोड़ देंगे तो हो जाएगा 120 डिग्री पर प्लस कोण एक बराबर 180 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ से 120 को उस तरफ भेजेंगे तो कोण एक बराबर 180 डिग्री और 120 इस तरफ आया तो हो गया माइनस का, तो कोण एक हमारा हो जाएगा 60 डिग्री, ठीक है गाइस। अब कोण एक हमने निकाल लिया है तो हम एक्स वाई तीनों निकाल लेते हैं। तो पहले एक्स निकालेंगे तो x plus ninety is equal to हो जाएगा वन एटी, क्योंकि जो सीधी लाइन बन रही है ये वाली, उसके ऊपर एक बन रहा है एक्स और एक बन रहा है 90, तो ये सीधी लाइन है ये वाली, इसके ऊपर दो एंगल बन रहे हैं, दोनों लीनियर जो है रैखिक बनाते हैं। तो हम लिखेंगे एक्स प्लस नब्बे डिग्री बराबर 180 डिग्री और आपको रीज़न देना है रैखिक युग्म, क्या लिख दोगे, रैखिक युग्म, ठीक है। तो x का मान निकालेंगे तो ये 180 डिग्री और प्लस का 90 उस तरफ जाएगा तो माइनस का, ठीक है। तो x बराबर हो जाएगा 90 डिग्री। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, तो बार बार आपको जो है रैखिक युग्म नहीं लिखना है, आप एक बार लिख दीजिए काफ़ी है। इसी प्रकार y प्लस कोण एक बराबर 180 डिग्री, तो y प्लस कोण एक बराबर 180 डिग्री, ठीक है। तो y प्लस कोण एक का मान कितना है आपका 60 डिग्री बराबर 180 डिग्री, ठीक है गाइस।
तो y बराबर 180 डिग्री और 60 इस तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो y बराबर कितना बचेगा आपके 120 डिग्री। अब ये y का मान हो गया, तथा z का मान हम निकाल लेते हैं। तो कहाँ है यहाँ पे z आकृति में, तो z प्लस तीस डिग्री है ना, क्योंकि ये भी रैखिक युग्म बना रहा, तो z प्लस तीस डिग्री is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। Z का मान निकालेंगे तो ये 180 डिग्री और 30 इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो z is equal to बचेगा आपके पास 150 डिग्री। ठीक है गाइस, कितना बच जाएगा 150 डिग्री। अब हम यहाँ बता देंगे हमें जो ज्ञात करना है वो हम अब करेंगे। ठीक है, अतः हमें क्या ज्ञात करना था, x plus y plus z. ठीक है, तो x की वैल्यू 90 प्लस y की वैल्यू 120 प्लस z की वैल्यू 150। ठीक है, इन तीनों को यहाँ पे हम जोड़ देते हैं। ठीक है, तो यहाँ से 10 इसको देंगे तो ये 100 और ये 200, 210 और 360, टोटल कितना हो जाएगा 360, और यही आपका फाइनल आंसर है। ठीक है गाइस, और इससे हमें एक बात और समझ में आती है कि किसी भी जो पॉलीगॉन आपको दिया जाएगा, बहुभुज जो भी दिया जाएगा आपको बहुभुज, उसके बाह्य कोणों का योग कितना होगा, तो बाह्य कोणों का योग होगा 360 डिग्री। ठीक है, कोई सा भी होगा यहाँ पे तो। ठीक है, ये आपको भूलना नहीं है, तो आप इसको नोट कर लीजिए। इसके साथ हम सेकंड भी देखेंगे इसी का। ठीक है, पहले आप इसे नोट करिए यहाँ से, फिर ये और ये। ठीक है गाइस, अब हम देखते हैं इसका नेक्स्ट। तो आपको जो सेकंड वाला दिया है इसमें x plus y plus z plus w ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो इसमें रैखिक युग्म, इसमें रैखिक युग्म और इसमें रैखिक युग्म और इसमें भी रैखिक युग्म, लेकिन उससे पहले कोण एक ज्ञात करना पड़ेगा। तो ये क्या बन रहा है हमारा चतुर्भुज बन रहा है। तो हमको पता है कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है 360 डिग्री। तो हम वही लाइन लिखेंगे यहाँ पे। हम जानते हैं कि क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, चारों अंतः आप लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, अंतः कोणों का योग 360 डिग्री होता है। ठीक है गाइस, अब चार कोण कौन कौन से हैं हमारे पास, तो एक है हमारे पास, हम एक से चलते हैं, 120 डिग्री, 80 डिग्री और 60 डिग्री और कोण एक। तो हम यहाँ पे लिख देंगे 120 डिग्री प्लस 80 डिग्री प्लस 60 डिग्री और फिर कोण एक बराबर सबका योग कितना हो जाएगा 360। जोड़ देते हैं 80 और 120 200, 260 हो जाएगा ये आपके, प्लस में कोण एक बराबर 360 डिग्री। ठीक है, 260 को उस तरफ भेज देंगे तो कोण एक बराबर 360 डिग्री माइनस का हो जाएगा 260 डिग्री। तो कोण एक बराबर कितना आ जाएगा 100 डिग्री। ठीक है, 360 माइनस 260 करेंगे तो 100 बच जाएगा। ठीक, ये तो हुई अंदर के कोण एक की बात। अब हमें जो है 5 बार यहाँ पे रैखिक युग्म लगाना पड़ेगा, तो लगा लेते हैं।
तो पहले लगाएंगे हम x में, तो x की वैल्यू फाइंड करते हैं, तो 120 डिग्री प्लस x इक्वल टू हो जाएगा 180 डिग्री, क्योंकि ये सीधी लाइन है और सीधी लाइन के ऊपर ये दो कोण बन रहे हैं, तो ये बनाते हैं रैखिक युग्म, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, तो x प्लस 120 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री, ठीक है। और लिख देंगे कारण हम रैखिक युग्म, ठीक है, रैखिक युग्म। तो यहाँ पे x का मान निकालेंगे तो ये 180 डिग्री और 120 इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो x बराबर हो जाएगा 60 डिग्री, ठीक है गाइस, कितना हो जाएगा 60। अब हम क्या करेंगे कि बार बार हमें रैखिक युग्म नहीं लिखना है, हम डायरेक्ट लिखेंगे इसी प्रकार, ठीक है। क्या लिख देंगे, इसी प्रकार। और सेकंड y का कोण निकाल लेंगे तो y प्लस अस्सी डिग्री है ना, कितना हो जाएगा y प्लस अस्सी डिग्री बराबर 180 डिग्री। तो y बराबर 180 डिग्री और एक सौ अस्सी उस तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो y का मान कितना आएगा आपके 100 डिग्री, ठीक है गाइस, कितना हो जाएगा 100 डिग्री। अब हम z का निकाल लेंगे तो 60 प्लस z हो जाएगा, है ना, तो z प्लस 60 या 60 प्लस z बात एक ही है, तो 180 डिग्री, तो z बराबर एक सौ अस्सी माइनस का क्या हो जाएगा 60 डिग्री, तो z का मान कितना आ जाएगा 120 डिग्री, ठीक है गाइस, ये हो गया। Z के बाद हमें क्या निकालना है, यहाँ पे W निकालना है, तो W प्लस कोण एक क्या हो जाएगा, W प्लस कोण एक बराबर 180 डिग्री, तो W प्लस कोण एक, तो कोण एक का मान जो है आप क्या लेके आए थे यहाँ से 100 डिग्री, तो आप यहाँ पे 100 डिग्री रखेंगे बराबर 180 डिग्री, तो W बराबर 180 और जब प्लस का 100 इस तरफ आएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो यहाँ से बचेगा हमारा 80 डिग्री, कितना बचेगा 80 डिग्री, ठीक है गाइस। अब हमें जो ज्ञात करना है वो हम देख लेते हैं यहाँ से। तो हमें क्या ज्ञात करना है यहाँ पे, x plus y plus z plus w, तो हम लिख देंगे यहाँ पे अतः क्या लिखेंगे, अतः जो ज्ञात करना वो x plus y plus z plus w, तो x की जगह x का मान 60, y का मान 100, z का मान 120 और w का मान, तो w का मान कितना आया था 80 डिग्री आया था, तो 80 डिग्री रख देंगे यहाँ पे। तो जोड़ देते हैं, 120 और 80 हो जाएगा 200, 300 और 360 डिग्री। देखो फिर से सिद्ध हो गया यहाँ पे कि किसी भी चतुर्भुज या कोई सा भी बहुभुज हो उसके बाहर बनने वाले कोणों का योग कितना होता है 360 डिग्री। गाइस इसी के साथ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को लाइक सॉरी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दिए करना ना भूलिए आप, क्योंकि जब आप लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तभी हम जो है आगे के पार्ट और अच्छी तरीके से और जल्दी जल्दी लेके आएंगे, क्योंकि आप अगर एक्साइटमेंट दिलाएंगे तो हम और ज़्यादा एक्साइटेड होकर काम करेंगे, ठीक है गाइस। तो ये अभी हमारा थर्ड चैप्टर चल रहा है, जैसे ही हम इसको कंप्लीट करते हैं आगे बढ़ेंगे, वैसे हम इनमें से आप कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 4 की। तो चैप्टर नंबर 4 यहाँ पे रिड्यूस हो चुका है बाय गवर्नमेंट। अब हम सीधा हमें 5 पढ़ना है, ठीक है। तो आप वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।